महात्मा गौतम बुद्ध की कहानी, अहंकार का उपहार। महात्मा गौतम बुद्ध का दर्शन करने के लिए नगर सेठ रतन चंद आए। उन्होंने अपने साथ बहुत सारी सामग्री उपहार स्वरूप लाए। उनका उपहार देखकर वहाँ उपस्थित जनता वाह वाह कर उठी। सेठ जी का सिर गर्व से तना जा रहा था। महात्मा बुद्ध के साथ जब सेठ जी का वार्तालाप शुरू हुआ, तब सेठ जी ने कहा, महात्मा, इस नगर के अधिकांश चिकित्सालय, विद्यालय और अनाथालय का निर्माण मैंने ही करवाया है। यहाँ तक कि आप जिस सिंहासन पर बैठे हैं, वह भी मैंने ही भेंट किया है। आदि आदि बहुत सारी दान उन्होंने गिनवा दिए। थोड़ी देर के बातचीत के पश्चात जब सेठ जी ने जाने की आज्ञा चाही, तब महात्मा गौतम बुद्ध ने कहा, अपने साथ जो कुछ भी लाए हो ना, वो सब कुछ यहाँ छोड़ कर जाओ। सेठ जी यह सुनकर आश्चर्यचकित हो गए। बोले, प्रभु, मैंने तो पहले ही सब कुछ आपके समक्ष अर्पित कर दिया है। महात्मा बोले, तुम जिसकी बात कर रहे हो वो सब कुछ सांसारिक वस्तुएं हैं, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ तुम्हारे अंदर भरे अहंकार की। तुम अपना अहम यहाँ त्याग कर जाओ, मेरे लिए वही बड़ा उपहार होगा। यह सुनकर सेठ रतनचंद महात्मा बुद्ध के चरणों में नतमस्तक हो गए और उनके अंदर भरा अहंकार अश्रु बनकर महात्मा बुद्ध के चरणों में गिरने लगा।